वेल्कम टू पातिदार इंस्टिटूट एन इट्स मी योगेश अंदपा डियर प्रेंड अगर आपके पास छोटी या बड़ी कंपनी है तो आपको कुछ ऐसे प्रस्नों का सामना करना पड़ता है जिसमें गलती दूसरे की होती है और भुगतना आपको पड़ता है गलतीयों को भी रोकने के लिए एक तरीका है जिसका नाम है स्मार्ट पेपर वर्क तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि गलती कैसे होती है कैसे आपको लाख्टों का चूना लगता है और फिर बताऊंगा उसका सॉलूशन मान लिजिए कि आपके पास एक छोटी या बड़ी कंस्टर्चन कमपनी है और आपकी कमपनी में 40-50 वर्कर काम करते हैं और आपके वर्कर दो अलग-अलग साइट पर काम करते हैं आपकी दूसरी साइट अभी-अभी ही शुरू हुई है आपको अभी-अभी कॉन्ट्रेक्ट मिला है किसी मेडम का दो मंजीला घर बनवाना है आपको आपके क्लाइंट ने एक स्ट्रक्टर एंजिनियर भी रख लिया है जिसने यह घर का नक्ता बनाया है और जब तक यह प्रोजेक्ट खतम नहीं होता वह समय समय पर आयेगा और वर्ट प्रोग्रेस देखेगा आपने इस प्रोजेक्ट पर काम भी शुरू कर दिया है आपने ग्राउंट फ्लोर भी खतम कर दिया है और आप फर्स फ्लोर पर दीवार बनाने का काम कर रहे हैं अब आपको एक हप्ते के लिए सहर से बाहर जाना है और आप एक हप्ते के लिए आपके सहर से दूर चले जाते हैं लेकिन बाहर जाने से पहले आप अपनी साइट पर जाते हैं और वहाँ जो फॉर्मेन रखा है उसे सलामस्वरा करते हैं और उसके बाद आप जाते हैं आपके बाहर जाने के ठीक दूसरे दिन आपके क्लाइन का एंजिनियर वो साइट पर मुवाईना करने आता है वह फॉर्मेन को कहता है कि उसने जो नक्ता तियार किया था उसमें फर्स फ्लोर और सेकंड लोर पर दिवार बनाने के लिए सॉलिड ब्लोक का उतियोग करना है ऐसा लिखा था लेकिन अब सॉलिड ब्लोक की जगा सॉलो ब्लोक का उतियोग करना है फोर्मेन कहता है कि अच्छा हुआ आपने पहले कह दिया वरना हम फर्स प्लोर पे अभी दिवर बनाने ही वाले से क्लायन का इंजिनियर वापस चला जाता है और फोर्मेन दूसरा काम शुरू कर देता है दो दिन बाद फॉर्मेन को बुखार आ जाता है और वो होस्पिटल चला जाता है डॉक्टर उसे दो तिन दिन आराम करने को कहते है इसी दोरान उसका बोस काम से बाहर गया था वो अपने सहर वापस आ जाता है और फर्स्ट फ्लोर पर काम शुरू कर देता है लेकिन यहाँ फॉर्मेन भी एक कल्सी करता है वो बोस को बताना भूल जाता है कि आपकी गेराजरी में आपके क्लाइन्ट का एंजिनेर आया था और उसने कुछ सला सुचन दिया था आपने फर्स्ट फ्लोर पर काम खटम कर दिया है और फिर एक बार क्लाइन्ट का एंजिनियर मुआईना करने के लिए आता है और जब फर्स्ट फ्लोर पर जाकर वह देखता है तो वह हैरान हो जाता है उसने जो सॉलिट ब्लोक की जगा वालो ब्लोक से दिवाल बनाने को कमपनी को कहा था वो तो सॉलिड ब्लोग से बन गई है वो फॉरन मैडम को फोन लगाता है और मैडम आपको फोन करकर पुछती है कि ऐसा क्यों हुआ फिर क्या है गलती आपकी है आप पूरे फर्स लोर की दिवार उखार कर फिर से बनवाते हैं और वो भी आपके खर्च पर कंपनी चाहे कंस्ट्रक्शन की हो या दूसरी ऐसी गलतियां बार-बार होती रहती है लेकिन अगर आपने एक काम किया होता तो सारी ये फजी अस्ते बस सकते हैं और उसका नाम है साइट विजिटर रेकोर्ड बुक अगर आपकी साइट पर साइट विजिटर रेकोर्ड फर्मेट होता तो जब भी कोई बाहर वाला आजमी आपके प्रोजेक्ट की साइट विजिट करता तो सबसे पहले आपका फर्मेट उस आजमी को साइट विजिटर रेकोर्ड फर्म बरने को कहता जिसमें वह अपना नाम लिखता, तारिख लिखता और अगर कोई सुचना है तो वह रिमार्क्स के कॉलम में लिखता और यह साइट विजिटर रेकोर्ड आपका पॉर्मेन दूसरे ही दिन हेड ओफिस में पहुचा देता और जब आप अपने सहर वापस आते और हेड ओफिस में जाते तो वह साइट विजिटर रेकोर्ड बुक आपके टेबल पर होती आप उसे देखते, पढ़ते, आपको मालुम हो जाता कि आपकी गयाराजरी में किसमें साइट विजिट की है और कौन-कौन सी सुचना दी है तो दोस्तों, आप साइट विजिटर रेकोर्ड का फोन में Microsoft Word में बना सकते है कैसे बनाना है, दो चलिए मैं आपको पताता हूँ तो आपको सब से पहले लिखना है कंपनी का नाम उसके बाद कंपनी का नाम के नीचे लिखना है Head Office का एड्रेस और टेलिपोन नमबर और साथ में email एड्रेस उसके नीचे लिखना है साइट विजिटर रेकोर्ड उसके बाद है सिरीज नमबर उसके बाद साइट का नाम, साइट नेम उसके बाद Day यानि तारिक उसके बाद विजिटर नेम यानि विजिटर का नाम उसके बाद है Designation यानि उसका होदा वो Engineer है, Slumber है, Structure Engineer है अगर वो Government का आदमी है तो कौन से Department से आता है वो भी यहाँ लिखा जा सकता है उसके बाद है Remarks का कॉलम साइट विजिट करके अगर वो कोई Comment करना चाहता है तो वो Remarks के कॉलम में लिखेगा उसके बाद है Authority Signature Authority Signature यानि आपकी Construction साइट पर आप जो आदमी वहाँ देखपल के लिए रखते है उसकी साइट यानि Forman की साइट और अन्त में Visitor Signature यानि जो साइट विजिट कर रहा है उस व्यत्ति की Signature साइट विजिटर रेकोर्ड के दो महत्मपून फाइदे है एक कि कोई भी आदमी Government का हो या Private का वो फालतों में साइट विजिट नहीं करेगा नमबर टू अगर वह आदमी Remarks में कुछ लिखता है तो वह Proof बन जाता है और आप भविश्य में अगर कोई समझ्या खड़ी होती है तो आप अपने क्लाइंट को ये साइट विजिटर वुक दिखा सकते है और करन सकते है कि आपके ही आदमी ने यह सुचना दी थी